क्रिप्टो फर्म जेनेसिस ने कहा है कि निकट भविष्य में कंपनी को बैंकरप्सी दाखिल करने की जरूरत नहीं है। जेनेसिस ने यह बयान ऐसे समय में दिया है जब क्रिप्टो एक्सचेंज FTX ने कुछ दिन पहले ही बैंकरप्सी के लिए आवेदन किया है। जेनेसिस का कहना है कि फंड जुटाने के लिए कर्जदारों से उसकी बातचीत चल रही है और उसका मकसद बिना बैंकरप्सी दाखिल किए फंडिंग की मौजूदा संकट से बाहर निकलने का है। सर, वैश्विक स्तर पर इतनी ज़्यादा हलचल है, भारत में क्या बाल बाल बच गए हम?
अगर आप मेल्टडाउन इस ताजे मेल्टडाउन के दौर को देखें तो भारत के लोग बाल बाल बच गए। उसकी दो बड़ी वजह थी, ऐसे दो तरह से हम देख सकते हैं, नुकसान की दृष्टि से भी और भारत में जो नुकसान कम हुए उनकी दृष्टि से भी। पहली चीज़ तो ये कि पिछले साल जब दो हज़ार बीस इक्कीस से भारत के रेगुलेटर, खासतौर से इसमें आरबीआई को धन्यवाद देना होगा कि आरबीआई ने सारी दबाव के बावजूद, जबकि बाजार में हर व्यक्ति जो क्रिप्टो पर सवाल उठाता था उस पर उस पर सवाल उठाए जाते थे, उसे भविष्य विरोधी बताया जाता था, उसे नई तकनीकों का की समझदारी ना होने के आरोप लगाए जाते थे, इन सारे दबावों के बीच रिजर्व बैंक ने स्पष्ट रूप से भारत में क्रिप्टो में निवेश ना करने की सलाह दी थी और यहां तक कि भारत के रिजर्व बैंक ने खुलकर इसे पूंजी कहा था कि एक पूंजी स्कीम है। और वो जो माहौल बनाया गया, वो जो बताया गया, उससे बहुत सारे निवेशकों ने समय पर अपने को बचा लिया, या तो वो निकल आए या उन्होंने नया निवेश बंद कर दिया। सरकार इस मामले में काफ़ी ढीली थी, सरकार ने काफ़ी कुछ फैसले किए, कुछ नहीं किए, बिल लाने की कोशिश की, नहीं की, लेकिन बाद में बजट में एक तरह से सरकार ने इसे गैम्बलिंग की सीमा में डालकर यह संकेत दे दिया कि सरकार इस निवेश को प्रोत्साहित नहीं करना चाहती है, नहीं चाहती कि इसमें निवेश प्रोत्साहित किया जाए। तो भारत के दोनों रेगुलेटर, एक रेगुलेटर पहले जागा, दूसरा रेगुलेटर कमोबेश बाद में जागा, पर दोनों ने मिलकर क्रिप्टो को लेकर कम से कम भारत में यह परिस्थिति तो बना दी कि जो लोगों के पास आ, आ, अलार्म और वार्निंग पर्याप्त मात्रा में पहुंच चुके थे। हालांकि तब तक भारत में में काफ़ी कुछ प्रचार हो रहा था, सब कुछ चल रहा था। उसका असर यह हुआ कि जब हम आज FTX का मेल्टडाउन देखते हैं या बाकी कंपनियों एक्सचेंजेस का मेल्टडाउन देखते हैं, वैसा मेल्टडाउन हमने भारत में नहीं देखा।
नहीं देखा।
तो शुभम, एक पहलू तो ये, दूसरा पहलू ये कि माना जा रहा है कि भारत में करीब दो मिलियन के करीब लोगों ने क्रिप्टो में इन्वेस्टमेंट किया था, था अलग अलग तरीके के दो हज़ार से दस हज़ार से बीस हज़ार रुपये तक के छोटे इन्वेस्टमेंट थे, वो कहाँ गए, उनका कितना नुकसान हुआ, इसके बारे में हमें कोई जानकारी नहीं। अब जबकि क्रिप्टो पूरी दुनिया में फिजल आउट हो रहा है, दुनिया भर के सरकार और रेगुलेटर्स इस पर ध्यान दे रहे हैं, तो सरकार को भारत में कम से कम बताना चाहिए। क्यों कि सरकार ने अपने अलग अलग बयानों में कहा था कि बैंकों के जरिए उसके पास ये जानकारी है कि क्रिप्टो में कितना निवेश हुआ है, क्योंकि ट्रांजेक्शन्स तो बैंकों के जरिए हो रहे थे, और बाद में सरकार ने, ने इसमें दखल करते हुए बैंकों और क्रिप्टो एक्सचेंजों के भी के बीच ट्रांजेक्शन्स रोक दिए थे। इसमें जो पेमेंट गेटवेज और पेमेंट ऐप्स थे जिनके जरिए क्रिप्टो में निवेश किया जा रहा था, उनके पास भी आंकड़े मौजूद हैं, आरबीआई के पास और सरकार के पास भी आंकड़े मौजूद हैं। तो कम से कम देश को इस बात की जानकारी मिलनी चाहिए कि इस क्रिप्टो में कितना नुकसान हुआ और कितने लोग फंसे, ताकि इसकी ताकि लोग सतर्क रह सकें आने वाले समय में। और हमें यह भी याद रखना होगा कि ठीक दो साल पहले भारत में बहुत सारे बहुत सारे सारे लोग बहुत सारे सेलिब्रिटीज़, बहुत सारे स्टार्स भारत में क्रिप्टो को प्रमोट कर रहे थे, क्रिप्टो को खरीदने की सलाह दे रहे थे। और हमारे लिए सबसे बड़ा सबक ये है कि ऐसी कोई भी चीज़ें जिनके बारे में रेगुलेशन सही नहीं है, सरकारों को ध्यान रखना चाहिए कि लोगों को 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 उस उनके बारे में कानून बनने से पहले तक खरीदने के लिए प्रेरित न किया जाए। ये क्रिप्टो से हमें सबक मिला है, लेकिन भारत में भी ऐसा नहीं है कि भारत बिल्कुल बचा है, भारत में भी लोगों को ठीक-ठाक नुकसान हुआ है क्रिप्टो पर, वो उतना बड़ा नहीं था जितना कि यूरोप और अमेरिका में हमें दिखता है।
बिल्कुल। बिल्कुल, वहाँ हाथ जले, यहाँ उंगलियां तो यहाँ भी जली हुई होंगी।
हाँ, जल गई।
सर अच्छा, अब इसके बाद ये मेल्टडाउन हो गया, अब लोगों को समझ में भी आ गया, पॉन्जी बोल दिया गया, सब कुछ बोल दिया गया, क्या अब भी इसको कानून, इस पर कानून बनाने के लिए क्या चीज़ बातचीत होगी, आगे बढ़ेंगे?
बजट का इंतजार है, क्योंकि सरकार पिछले एक साल से क्रिप्टो पर कानून बनाने की बात कर रही है, बिल का एक मसौदा भी तैयार था। क्या सरकार क्रिप्टो पर अभी भी कानून बनाएगी या इसे मान लिया जाएगा कि ये पूंजी और ये खत्म हो रहा है? ये बात तो हमें बजट में सरकार से पता चलेगी। जी ट्वेंटी देशों के बीच में भी, भी हाल में चर्चा शुरू हुई क्रिप्टो को लेकर एक नया आर्किटेक्चर बनाने की, प्राइवेट करेंसीज को लेकर। दूसरी तरफ अमेरिका में FTX का जिस तरह से डिबेकल हुआ है, उससे पहले कुछ और एक्सचेंजेस जिस तरह से टूटे हैं, उसके बाद अमेरिका के रेगुलेटर्स अब क्रिप्टो को लेकर काफ़ी सतर्क हैं और अब काफ़ी अलग-अलग तरह से जांच और जांच और पड़ताल शुरू हुई है क्रिप्टो के कारोबार को लेकर। जो मौजूदा शेकअप हुआ ना शुभम, उसके बाद दुनिया के रेगुलेटर्स की का भरोसा क्रिप्टो में फिलहाल जिस पर जैसी आज की परिस्थिति है उस हिसाब से क्रिप्टो को एक सुरक्षित या वास्तविक निवेश के तौर पर आगे बढ़ाने के से पहले दुनिया के निवेशकों को कई बार कई बार सोचना पड़ेगा। रही जहां तक डिजिटल करेंसी की बात, जो कि सेंट्रल बैंक की अपनी डिजिटल करेंसी है या जो किसी देश की अपनी संप्रभु मुद्राएं हैं, सॉवरेन करेंसी, उनके डिजिटल संस्करण, वो सब पूरी दुनिया में उनका इस्तेमाल, प्रयोग, पायलट शुरू हो गए हैं।
चल रहे हैं।
भारत में आरबीआई ने रुपए का प्रयोग शुरू कर दिया है, चाइना में, यूरोप में, सब जगह अलग अलग जगह बैंकों के अपने डिजिटल करेंसी आना शुरू हो गए। पर प्राइवेट करेंसी, क्रिप्टो करेंसी या जिसको आप कोऑपरेटिव करेंसी कहें, इसे लेकर फिलहाल रेगुलेटर्स आप इस डिबेकल के बाद थोड़ा और ज़्यादा सतर्क दिखाई देंगे।